चेहरे के लिए पांच ब्यूटी स्क्रब चेहरे पर दाख धबे नजर आएं जूरिया हैं या फिर तवच्चा धूप धूल और प्रदूशन के चलते बेजान हो गई हो रसोई में इन सभी दिखकतों को दूर करने के नुक्स के मौजूद हैं नमबर वन केला और ओट मील चेहरे को निखार देता है यहाँ इस स्क्रब को बनाने के लिए एक चमच ओट मील में आधे केले को मसल कर डालें अंगलियों में लेकर इसे चेहरे पर मलें और फेस दो कर हटा लें अगर चाहें तो इसे 15 मिनिट चेहरे पर फेस स्क्रब की तरह भी रख सकती हैं नमबर डू कॉफी स्क्रब दाख थप भी हटाने में कॉफी अच्छा कॉफी असरकारक होता है स्क्रब को बनाने के लिए दो चमच कॉफी में एक चमच ओलीव आईल या फिर नार्यल का तेल मिला लें इस पेस्ट को मिक्स करके जहरे पर स्क्रब करने के लिए इस्तेमाल करें इसे फेस मास्क की तरह लगा कर भी रखा जा सकता है नमबर त्री पपीता और शहद जूरियों पर असरदार इस स्क्रब का हफ़ते में एक बार इस्तेमाल किया जा सकता है एक चमच शहद में दो चमच पपीता मिलाएं इस पेस्ट को मिक्स करें और चेहरे पर मल कर छोड़तें इसे फेस पैक की तरहा लगा कर रखने पर भी फाइदा मिलता है नमबर फोर हल्दी और बेसन स्किन को एक्सपोलियट करने में इस स्क्रब के फाइदे भी नज़र आते हैं स्क्रब बनाने के लिए एक चमच बेसन में आधा चमच दही और चुटकी भर हल्दी मिला लें चेहरे पर इस स्क्रब को लगा कर मलें और फिर दो कर छोड़ा लें चेहरे से जूरियां कम करने में यह स्क्रब कार्यागर होता है नमबर फ़ई चीनी और शेहद डेड्ड स्किन सेल्स और दाग धबों को हटाने के लिए शेहद और चीनी के स्क्रब को बनाएं शहिद के अंटबैक्टेरियल दाख्थबों को कम करने में असरदार होता है दो चमच चीनी में एक चमच शहिद मिलाएं इस पेस्ट को चहरे पर लगाएं, मली और फिर धोकर हटा दें हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी जरूर बताएं अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स फॉर वाचिंग